अस्सलाम वालेकुम my YouTube family. तो आज मैं velvet जर्सी की फुल ड्रेस की स्टिचिंग बताने वाली हूँ। तो कटिंग और रेडी हुआ है, तो सबसे पहले इसका नेकलाइन जल्दी से बना लेते हैं। तो इसके लिए भैया आप लोगों ने ये velvet का पीस बिल्कुल नहीं लेना। इसके लिए आप लोगों ने कोई भी लॉन, कतान या लीलन वगैरह में कोई भी आप लोगों ने फैब्रिक ले लेना है। वैसे कतान बेस्ट रहती, बहुत ही सिल्की सा और बारीक सा लचक वाला फैब्रिक होता है। इसका नेकलाइन मैंने ऑलरेडी कटिंग करके रखा है, क्योंकि इस वीडियो में जस्ट जो है ना मैं स्टिचिंग बताऊंगी, बाकी नेकलाइन की अलग वीडियो है, कटिंग की अलग वीडियो है। तो आज बस मैंने आप लोगों को velvet की स्टिचिंग ही बतानी है। तो चलो जी, हमने जल्दी से नेकलाइन बना ली है। अब हमने जो अपनी शर्ट का जो बैक साइड है उसको सेपरेट कर देना। उसकी फ्रंट साइड पे आप लोगों ने ऊपर से कोई भी सिलवट वगैरह नहीं आने देनी। तो उसको बिल्कुल हल्के हाथ से आप लोगों ने ऊपर से सेट करके तो सेंटर में हाफ करके कट लगा लेना, जिस तरह आप वीडियो में देख भी रहे हैं साथ साथ। तो इस तरह शर्ट के सेंटर में कट लगा के जो मैंने नेकलाइन ऑलरेडी सेट करके रखा है उसको भी आप लोगों ने हाफ करके उसका जो सेंटर है ना बिल्कुल आप लोगों ने बिल्कुल एग्जैक्ट कटिंग करनी है। थोड़ी सी भी आगे पीछे होगी ना आपका गला एक साइड पे भी आ सकता है। तो उसके छोटे छोटे पीस जो है ना वो आप लोगों ने साथ साथ साइड पे करते जाना है। कोई भी डस्टबिन या बास्केट रख लिया करें तो फिर इस्त्री स्टैंड पे ना इस तरह बूर शूर धागे शागे और छोटे छोटे पीस भी नहीं गिरते फैब्रिक के। तो वैसे जनाब मैं तो अल्हम्दुलिल्लाह परफेक्ट हूँ, मुझे कभी कोई पिन्नों शिन्नों की ज़रूरत तो नहीं पड़ी, लेकिन आप लोगों को मैंने करके दिखा दिया जो न्यू बच्चियाँ अभी स्टिचिंग जिन्होंने स्टार्ट की है। तो इस तरह की आप लोग जो बुक्स वाले शॉप से भी पिन्ने शिन्ने मिल जाती हैं वो आप लोगों ने ले लेनी है और गले की चारों साइड पे आप लोगों ने अटैच कर देनी है। और आप लोग कतान सिल्क में पीस भी दे सकते हैं। भाई दो छोटे छोटे पीस थे तो उनको मैंने जॉइंट कर लिया। तो मैं हमेशा जेन्युइन चीज़ें दिखाती जो मैं ख़ुद करती हूँ, ना कि मैं वीडियो बनाने के लिए नया कतान का पीस बाय करती हूँ। और आप लोगों को भी मुश्किल होती कि भाई अब कतान सिल्क का पीस जो है ना वो नया लाना पड़ेगा। तो ऐसा कुछ भी नहीं होता, जो चीज़ें आप लोगों के पास घर में होती हैं ना एडजस्ट कर लिया करें। बिल्कुल आप लोगों ने फिर बाद में देख लेना है कि बिल्कुल आप लोगों का जो शर्ट का कट है और दूसरा कट है बिल्कुल सेम मैच है। तो चलो जी, अब हमारी जो पिन्ने शिन्ने लग गई हैं तो अब ज़रा स्टिचिंग कर लेते हैं। तो मैं सिलाई मशीन के पास आ गई हूँ। तो अब ये देखें इस तरह आप बिल्कुल माशाल्लाह वो फैब्रिक ही ऐसा है, साथ बिल्कुल चिपक गया और आगे पीछे भी नहीं हो रहा। तो आप लोगों ने साथ साथ पिन्ने उतारते जाना है। मैंने जस्ट आप लोगों को दिखाने के लिए साथ साथ पिन्ने अटैच कर दी थी। आप लोग देख भी सकते हैं कि भाई velvet जो है ना वो माशाल्लाह ईज़िली कवर हो रही है। तो मैंने बहुत सारी टिप्स बताई हैं, तो उसके लिए मैंने अलग से वीडियो बना दी है, तो वो भी आप लोग जाके वॉच कर सकते हैं। अगर इस वीडियो में दिखाती तो बहुत ज़्यादा लेंथ ही हो जानी थी। और आप लोगों के पास इस तरह का कटर भी होना चाहिए, ये नहीं कि कोई ख़र्चा है। चालीस पचास रुपये का नॉर्मल भी आ जाता है। और जो मेरा कटर है ना ये तकरीबन टू हंड्रेड तक मुझे पड़ा, जो कि उन्होंने महंगा दे दिया मुझे, वैसे इतना महंगा नहीं था, वन फिफ्टी तक भी आ जाता। तो इतनी ज़्यादा फैंसी चीज़ें ख़रीदने की ज़रूरत नहीं होती, अपना अपना खैर शौक़ होता है। तो चले जी, नेकलाइन को मैंने साइड से कट कर लिया। वो वीडियो जो है ना वो थोड़ी ख़राब बन गई थी तो नज़र नहीं आ रहा होगा आप लोगों को शायद।
तो बाकी इसमें आप लोगों ने छोटे छोटे कट लगा के, क्योंकि थिक फैब्रिक है तो आराम से इस तरह फिर टर्न हो जाएगा। तो चले जी इसको मैंने फ़ोल्ड कर लिया है। तब आप लोगों ने एक सिलाई जो है ना लाजमी लगानी है ताकि फैब्रिक जो है ना वो निकल ना जाए। और ये बार बार जो है ना लाइट इशू कर रही थी तो उसको मैंने ज़रा सेट करके आती हूँ। तो चलो जी वापस आते हैं गले की तरफ। तो इस तरह आप लोगों ने चारों साइड पे सिलाई लगा लेनी है। तो हमारा फ्रंट साइड का जो गला है वो रेडी हो गया। अब जो शर्ट की बैक साइड है उसको साथ अटैच कर लेना है और इसका कंधे पे सिलाई जो है ना वो लगा के तो उसको स्टार्ट में भी डबल सिलाई कर लेनी है और बाद में गले के पास आके भी आप लोगों ने डबल सिलाई कर लेनी है ताकि उसके जो जॉइंट है ना वो उखड़े ना, वो पक्के हो जाएँ। बाकी इसके गले पे आप लोग तरपाई स्टार्ट में भी कर सकते हैं, एंड में भी कर सकते हैं, वो कोई इशू नहीं है। तो मैं तो फ्री होके सारा तरपाई वाला काम करती होती हूँ। तो जब मैं सिलाई मशीन पे बैठी हूँ फिर मैं जल्दी जल्दी सारा जो है ना वो सिलाई वाला काम एक साथ ही कर लेती होती हूँ ताकि टाइम वेस्ट भी ना हो और ज़्यादा बंदा एक ही बैठ बैठ के थके भी ना। तो इसलिए फिर तरपाई जो है ना वो बाद में मैं इजीली ब्लैंकेट में बैठ के कर लेती होती हूँ। चलो जी कमीज़ का ऊपर वाला हिस्सा तो तकरीबन रेडी हो गया है। अब अब साथ बाजू अटैच कर लेते हैं। तो सबसे पहले उसके जो जॉइंट वगैरह डालने हैं स्लीव है वो मैंने डाल ली है। तो बाकी जो उसकी बेसिक है ना वो मैंने आप लोगों को दिखानी है। बाकी बाकी जॉइंट जो है ना वो अपने अपने फैब्रिक के हिसाब से या अपने साइज़ के हिसाब से वो अलग चीज़ है। तो इसका जो आगे से आप लोगों ने टर्न करना है, आगे से मैंने सिलाई लगा ली है। तो आप लोगों ने नोट भी करना है कि जो मोटा कपड़ा होगा उधर आप लोगों ने टांका बड़ा कर लेना और जहाँ थोड़ा बारीक आ जाएगा, जब कोई आप लोगों ने जॉइंट वगैरह स्टिच करना है तो उसके लिए आप लोग चार नंबर पे टांका रखेंगे और जहाँ पे ज़्यादा फोल्ड करना होता है जिस तरह स्लीव और घेरे के और जहाँ डबल ट्रिपल कपड़ा फोल्ड करना होता है वहाँ आप लोगों ने फुल साइज़ जो पाँच पे टांका होता है ना वो आप लोगों ने कर लेना है। तो चलो जी अब जो स्लीव है उसको हमने कंधे के साथ अटैच कर लेना है। तो उसके लिए आप लोगों ने चार नंबर टांका रखना है। तो आप लोगों ने स्लीव के सेंटर में कट लगा लेना है और गोल कंधा भी लगाना आता है कुछ लोगों को, मतलब सबको ही आता है, लेकिन कुछ जो न्यू कमर्स हैं ना उनको बिल्कुल भी नहीं आता और मुझे भी बिल्कुल नहीं आता। मुझे ये वाला मेथड जो है ना वो ज़्यादा आसान लगता है, तो भाई मैं इसी तरीके से आप लोगों को सिखाऊंगी। बाकी जिसको गोल कंधा आता है वो तो ज़ाहिर बात है उनको तो सीखने की ज़रूरत नहीं है। तो चले खैर जल्दी से एक स्लीव अटैच कर लेते हैं और साथ ही हम दूसरा भी स्लीव अटैच कर लेते हैं। बाकी आप लोग साथ साथ देखते जाएं और कोई पॉइंट वगैरह मिस है तो आप लोग मुझसे पूछ भी सकते हैं कमेंट सेक्शन में। तो चलें जी किसी भी जगह पे आप लोगों ने शर्ट रखें तो उसकी फ़िटिंग वाली जगह पे मार्क कर लेना है जो भी आप लोगों की फ़िटिंग का साइज़ है। तो उसके बाद आप लोगों ने आराम से हल्के हाथ से फ़िटिंग करनी है। और velvet में सबसे बड़ी बात आप लोगों ने ये ख्याल रखना है कि बहुत ज़्यादा फिटिंग नहीं करनी, नहीं तो आप लोगों की जो शर्ट है ना वो बिल्कुल ऊपर चली जाएगी। तो velvet हमेशा थोड़ी लूज़ स्टिच करते हैं।
बाकी मैंने आप लोगों को दिखाने के लिए स्लीव पे तरपाई लगा दी थी कि अगर आप लोगों ने तरपाई करनी तो आप लोग तरपाई कर सकते हैं। तो अब दोनों स्लीव को अटैच कर लेते हैं और ये मेरी जो नलकी है ये बेचारी भाग गई है, तो सिलाई करते हुए इस तरह होता है, इसको जल्दी से मैं पकड़ के वापस जगह पर रखती हूँ। तो अब हम जल्दी से स्लीव स्टिच कर लेते हैं। तो स्लीव आप लोगों ने माप लेनी है, जितनी आप लोगों की फिटिंग है उतना आप लोगों ने कंधे तक सिलाई लगा लेनी है और फिर बाद में आप लोगों ने इसी तरह आगे फ्रंट की तरफ फिटिंग की तरफ ले जाना है और चौक पे जाके एंड करनी है। और ये साथ में आप लोगों को बता रही हूँ कि ये जो आप लोगों ने मार्क की है ना, बहुत ही हल्के हाथ से आप लोगों ने सिलाई करनी है, अदरवाइज़ आप लोगों का जो फैब्रिक है ना वो खिंच के फट भी सकता है। तो आप लोग वीडियो में देख ही रहे हैं कितने आराम आराम से मैंने सिलाई की है। और जिससे मैंने कटिंग करवाई थी तो उसने जो है ना वो चौक थोड़े से ऊपर कट लगा दिया, तो लेकिन मैंने जो मेरा साइज़ है मैंने वहाँ तक की निशान लगाए हैं, तो मुझे ज़्यादा मतलब नीचे तक चौक नहीं चाहिए थे। बाकी आप लोग देख सकते हैं मैंने बता दिया कि आप लोगों ने तरपाई करनी है तो तरपाई कर सकते हैं चौक पे, घेरे पे, तो वो मैं फ़ाइनल आप लोगों को लुक दिखा दूँगी। बाकी मैंने सिलाई लगाई है तो मैंने आप लोगों को लगा के बता भी दी है। तो आप लोगों ने इस तरह हल्के हाथ से सिलाई लगानी है और जो इसका फैब्रिक है वो आप लोगों ने कोशिश करनी है कि मशीन जो है ना वो थोड़ा सा पीछे करनी है, बिल्कुल किनारे पे नहीं करना, वरना आप लोगों की जो पैर है ना मशीन का वो स्लिप होके नीचे भी आ सकता है और आपका टांका जो है ना वो बिल्कुल नहीं लगेगा। और इसी तरह जो कतान सिल्क है उसका आप लोगों ने अरेब में फैब्रिक कट कर लेना है। तो मैंने जॉइंट लगा के दोनों पीस को जोड़ के अरेब में कट कर लिया था। बाकी गला लगाना तो मैं किसी और वीडियो में दिखाऊंगी, बाकी क्योंकि जल्दी थी तो मैंने कहा वीडियो लंबी ना हो जाए। तो बाकी ये जो ट्राउज़र है इसको भी मैंने नीचे से सिलाई लगा ली है। तो आप देख सकते हैं कि कितनी माशाल्लाह आराम आराम से हल्के हाथ से लग रही है। तो जहाँ आप लोगों को लगे कि आपकी जो सुई अटक रही है या या velvet जो है ना वो पकड़ में नहीं आ रही, तो आप लोगों ने सुई के ऊपर हल्का सा चौक जो है ना वो रगड़ लेना है, तो फिर इंशाल्लाह आप लोगों की velvet जो है ना बहुत अच्छी स्टिच होगी। तो ऊपर से शलवार मैंने पहले से सिलाई कर ली थी क्योंकि तब मेरा इरादा नहीं था वीडियो बनाने का, लेकिन जिस तरह मुझे कोई टिप्स वगैरह पता चली velvet अच्छी सिलाई होगी, क्योंकि मेरा इरादा था कि मैं जो है ना टेलर से स्टिच करवा लूँ, मुझसे नहीं संभाली जाएगी। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मैंने माशाल्लाह टिप्स को फॉलो किया तो बहुत अच्छा मैंने सिलाई कर लिया था। तो ये आप लोग देख भी सकते हैं वीडियो में, भाई ये मैं ही हूँ कोई और नहीं है। तो आप लोगों ने बताना है भाई मैं किस तरह की टेलर हूँ, अच्छी हूँ या बहुत ही बुरी मेरी स्टिचिंग है। और सबसे पहले तो मैंने आप लोगों को इतना मुश्किल जो velvet है ना उसको मैंने सिलाई करना सिखा दिया है, जो कि मैं ख़ुद ज़िंदगी में पहली बार स्टिच कर रही हूँ। तो सोचें भाई मैंने अल्हम्दुलिल्लाह फिर भी बहुत अच्छा किया है। जो टिप्स मुझे पता थी वो अगर आप लोगों को पता होंगी ना तो फिर आप लोगों का velvet का ड्रेस है ना बहुत अच्छा स्टिच होगा। और वैसे भी मैं आप लोगों को बता दूं, क्लियर कर दूं कि ये जर्सी velvet है। velvet जो होती है ना उसमें लचक कम होती है, तो इसकी पहचान के लिए भी मैंने अलग से वीडियो बना दी है। तो इसमें टांके शांके भी मैंने हर चीज़ आप लोगों को क्लियर कर दी है और चौक का भी बता दिया, और भी बहुत सारी टिप्स हैं किस तरह आप लोग velvet को कैरी कर सकते हैं और स्टिच कर सकते हैं।
देखें जी माशाल्लाह मैंने आप दिखा भी दिया कि मेरी कमीज़ जो है ना वो देखें बिल्कुल भी नीचे से नहीं लटक रही। तो बस आप लोगों ने टिप्स को फॉलो करना है तो इंशाल्लाह आप लोगों की भी velvet ऐसी स्टिच होगी। ओके जी, अल्लाह हाफिज़।